Hello guys welcome back I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो ये वाली वीडियो होने वाली है कि जो हमारा pay रेट है वो कितना चेंज हुआ है, क्योंकि हर साल pay रेट चेंज होता है तो इस बार भी थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ है तो कितना हुआ है और लास्ट ईयर कितना था और अब नॉर्मल इनकम कितनी है और basic pay वगैरह सारा डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं basic pay की। तो जो लास्ट ईयर 2022 का basic pay था वो था 21.20 dollar पर आवर। तो अगर आप एक घंटा काम करते हो तो आपको मिनिमम जो वेज मिलेगा वो मिलेगा 21.20 dollar. फर्स्ट अप्रैल से basic pay चेंज हुआ है, तो पहले 21.20 dollar था तो वो इंक्रीज होके हुआ है 22.70 dollar, यानी 1.5 dollar का इंक्रीज इंक्रीज हुआ है। और जो इंडिया के बनते हैं 1135 समथिंग, अगर आप 22.70 को 50 से मल्टीप्लाई करो, क्योंकि अभी जो dollar का रेट चल रहा है वो फिफ्टी रुपीज़ चल रहा है, एक New Zealand dollar is equal to fifty rupees, तो उसके हिसाब से अभी बनते हैं eleven hundred thirty five dollar thirty five rupees एक घंटे की जो pay है हमारी यहाँ। तो अगर आप अभी basic pay पे काम कर रहे हो जो कि है twenty two point seventy dollar, तो आप वीक के आराम से नाइन हंड्रेड dollar बना सकते हो विदाउट टैक्स। और अगर आपको जानना है कि आप टैक्स कितना कटेगा तो एक वेबसाइट है पी ए वाई ई, तो उसमें पूरा कैलकुलेट होता है कि आपका टैक्स कितना जाएगा, आपको कीवी सेवर ऑन करना है या नहीं करना है। तो जैसे इंडिया में पीपीएफ होता है कि जब आपकी जॉब चल रही है तो उसमें कुछ कुछ अमाउंट एक सेविंग के टाइप से खुद ही डिडक्ट हो जाती है, तो वो आपको रिटायरमेंट के टाइम पे मिलती है। तो वैसे ही यहाँ पे कीवी सेवर है, तो kiwi saver I think work visa वालों का और स्टूडेंट वीज़ा का नहीं होता है, मेरे को इतना कंफर्म नहीं है, पर मेनली ये आ, उनके लिए है जो यहीं रहते हैं, रेजिडेंट्स और जो सिटीजन्स हैं उनके लिए होता है कीवी सेवर। तो जैसे आपकी pay मिलती है तो उसमें से एक थोड़ा सा तीन परसेंट या छः परसेंट जितना आपको करवाना है तो उतना आप पहले से ही टिक कर सकते हो, तो वो आपका ऑटोमेटिकली कट होके आएगा। तो कीवी सेवर काम आता है कि जब आप रिटायर्ड हो रहे हो तो वो अमाउंट आपको तब मिलेगा। और अगर आप कोई घर खरीद रहे हो new zealand में तो आपका वो अमाउंट यूज़ हो सकता है, कीवी सेवर वाला अमाउंट उसको आप यूज़ कर सकते हो घर खरीदने के लिए। तो उसमें पूरा दिखा देगा कि आप basic pay डालना 22.70, तो उसमें आपको वीकली कितना मिलेगा, उसमें टैक्स कितना कटेगा, एसीसी कितना कटेगा। एसीसी होता है वर्कर का एक टाइप का इंश्योरेंस कि अगर आपके काम के टाइम पे कोई इंजरी हो गई तो आप आ, उसको क्लेम कर सकते हो, तो उतना आपको pay मिलेगा या जैसे भी कंपनसेट करेंगे वो, और आपका हॉस्पिटल का बिल वगैरह वो pay करेंगे एसीसी। तो वो एक टाइप का इंश्योरेंस है, तो उसका भी अमाउंट पहले से कट के आता है, उसमें आप टिक नहीं करते हो कि आपको करवाना है नहीं करवाना है, वो कंपलसरी होता है। तो इन सारे अमाउंट को कट करके आई थिंक अगर आप basic pay कर रहे हो तो वीक के seven fifty dollar without kiwi saver, अगर आपका कीवी सेवर नहीं है तो आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी dollar के अराउंड वीकली मिलेगा और वही मंथली बन जाएगा वो थर्टी टू हंड्रेड। तो आराम से मंथ के डेढ़ लाख अप्रॉक्स, डेढ़ से ऊपर ही आता है, तो इतना बन जाता है। तो अब मैं आपको अपना बताता हूँ, क्योंकि मैंने एक बार पहले वीडियो बनाई थी पर उसमें मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बताया। उसमें मैंने ये बताया था कि मेरे को ट्वेंटी टू ऐसा कुछ पर आवर मिल रहा है। पर इसमें मैं थोड़ा डिटेल में बताऊँगा कि कैसा क्या है। तो मैंने बनिंग्स ज्वाइन करा था ट्वेंटी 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 टू में। अक्टूबर में मतलब मेरा नाम सिस्टम पे आया था, पर जो मैंने एक्चुअल शिफ्ट स्टार्ट करी थी, वो मैंने नवंबर में करी थी, आठ या नौ नवंबर जब मेरा लास्ट पेपर खत्म हुआ था, उसके अगले दिन से मैंने वहाँ फुल टाइम वर्क करना स्टार्ट कर दिया था। तो मतलब सिस्टम में मेरा अक्टूबर से हो गया था तो टेक्निकली मैं अक्टूबर में ही ज्वाइन कर दिया था वहाँ। तो जो उससे पहले वाली जॉब थी मेरी काउंटडाउन की तो वहाँ मुझे pay कर रहे थे twenty one point twenty dollar जो basic pay था। फिर जब मैंने यहाँ ज्वाइन करा तो यहाँ मेरे को pay कर रहे थे twenty two point ten dollar मतलब एक dollar twenty two point ten या ट्वेंटी ऐसे कुछ मतलब वहाँ से एक dollar ज़्यादा मिल रहा था मुझे यहाँ बनिंग्स में। तो अभी मेरे को यहाँ काम करते हुए ऑलमोस्ट नाइन मंथ हो चुके हैं, पर मैंने ये नाइन मंथ मतलब कंटिन्यूस नहीं करे। जैसे मैंने नवंबर से अपनी शिफ्ट स्टार्ट करी थी तो नवंबर से लेके मैंने फेब तक करा था, क्योंकि फेब के बाद मेरे कॉलेज खुल गए थे। तो फिर उसके बाद मैंने फुल टाइम नहीं करा। मैंने मैनेजर से बात करी कि मुझे फुल टाइम नहीं करना है, अब मेरे को कैजुअल कॉन्ट्रैक्ट चाहिए। वो मेरे को पूछ रहे थे कि क्या चाहिए, पार्ट टाइम चाहिए या कैजुअल चाहिए? तो मैंने बोला कि मेरे को कैजुअल चाहिए, क्योंकि पार्ट टाइम में ये होता है कि तुम्हारा फिक्स रहता है कि तुमने इस दिन जाना ही है, पर कैजुअल में ये है कि जब तुम्हारी मर्जी है, मतलब जिस दिन शिफ्ट अवेलेबल है, अगर तुम पे टाइम है तो उस दिन तुम कर सकते हो। तो मैंने कैजुअल लिया था और पार्ट टाइम में मतलब मुझे ऐसे दिन मिल रहे थे जिस दिन मेरा कॉलेज था, तो फिर उस दिन वो मैंने पार्ट टाइम कॉन्ट्रैक्ट नहीं लिया। कैजुअल और फुल टाइम में ये फ़र्क है कि कैजुअल में आपको कोई भी हॉलीडे pay नहीं मिलता है। जैसे अगर आप पार्ट टाइम या फुल टाइम कर रहे हो तो अगर कोई नेशनल नेशनल हॉलीडे है और उसमें अगर आप उस दिन काम भी नहीं कर रहे हो, पर अगर आपके पास फुल टाइम और पार्ट टाइम का कॉन्ट्रैक्ट है तो आपको उस दिन का pay मिलेगा। पर कैजुअल में ऐसा कुछ नहीं होता है। कैजुअल में सिर्फ यही होता है कि जितना टाइम आप काम करोगे उतना मिलेगा। जैसे अगर आपने आठ घंटे की शिफ्ट करी है तो आठ घंटे के बदले का pay मिलेगा। और पर कैजुअल में मेरे को मिल रहे थे वहाँ पे twenty five point sixty cents, sixty five ऐसी कुछ। पर कैजुअल में ये होता है कि जैसे पार्ट टाइम में अगर आपको ट्वेंटी आवर्स का कॉन्ट्रैक्ट है तो आपको ट्वेंटी आवर्स का pay मिलेगा ही मिलेगा। पर कैजुअल में ये है कि अगर आपको बोल दिया कि एट आवर की शिफ्ट है, पर अगर कभी जल्दी ख़त्म हो गई तो अगर आपने सात घंटे में फिनिश कर दिया तो आपको सात घंटे का ही मिलेगा, फिर आठ घंटे का नहीं मिलेगा। तो ये नुकसान होता है कैजुअल कैजुअल में। और उसमें एनुअल लीव वगैरह इन सब का pay नहीं मिलता है, जो कि अब फुल टाइम और पार्ट टाइम में मिलता है। एनुअल का मिलता है, फिर सिक लीव वगैरह मिलती है, तो ये सब उसमें कैजुअल में नहीं मिलता है। अभी मैं वापस से फुल टाइम पे आ गया हूँ यहाँ पे बनिंग्स में। तो अभी जो मेरे को pay मिल रहा है वो है twenty three point six five dollar per hour, जो कि इंडिया के होते हैं इलेवन हंड्रेड एटी रुपीज़ के अप्रॉक्स ऐसी कुछ होता है। तो अभी पर आवर मुझे इतना मिलता है। तो अभी मेरे को वीकली मिलता है नाइन हंड्रेड फोर्टी dollar. तो अगर आप इसको आई एन आर में कन्वर्ट करेंगे तो ये बनता है फोर्टी सेवन थाउजेंड के अप्रॉक्स पर वीक। तो मतलब पर वीक मेरे को इतना मिलता है, पर ये मेरे को इतना ज़्यादा नहीं मिलता क्योंकि इसमें टैक्स भी लगता है। फोर्टी सेवन थाउजेंड का जब नाइन हंड्रेड फोर्टी dollar में जब टैक्स लगता है तो इसमें मेरा ए सी सी जाता है, फिर नॉर्मल टैक्स जाता है और इसके बाद मेरा कीवी सेवर भी जाता है। तो इन तीनों चीज़ों को कटने के बाद मेरे को जो मिलता है इन हैंड वो मिलता है मेरे को सेवन हंड्रेड फिफ्टी dollar, जो कि अप्रॉक्स थर्टी सेवन थाउजेंड के करीब है शायद, ऐसी कुछ होगा। और मंथली मेरे अगर बिफोर टैक्स हो तो वो होता है अप्रॉक्स दो लाख हाँ मंथली इतना बन जाता है, पर अगर जब टैक्स लग जाता है तो डेढ़ लाख तक बचता है, बाकी पचास हज़ार मेरा इन तीनों में चल जाता है। तो मतलब टैक्स यहाँ बहुत ज़्यादा है तो पचास हज़ार सिर्फ़ टैक्सी टैक्स में जा रहा है और कीवी सेवर में उतना नहीं जाता है अमाउंट। तो आई होप आपको सारा कुछ समझ आया हो और वीडियो को यहीं तक रखते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए bye bye and take care.